Hello friends, welcome to my channel kitchen queen. तो आज है children's day, तो चलिए उनके पसंद का कुछ मीठा बनाते हैं। मैंने कढ़ाई में पहले दो बड़े चम्मच घी लिया था, उसके बाद आधा कप मैंने गेहूं का आटा लिया है। इसको इस घी में हम भून लेंगे अच्छे ढंग से। और घी में एक साथ पूरा पहले ही नहीं डालूंगी, जिस हिसाब से घी चाहिए होगा ना बीच बीच में, तो उस हिसाब से हम घी ऐड करते रहेंगे इसमें। तो अभी पहले इसी में मैं भून रही हूँ अच्छे से, थोड़ा सा आटे का कलर चेंज हो जाए तब तक आप इसी घी में भूनना है इसको। फिर क्या होता है कि जल्दी ये पक जाता है आटा, नहीं तो बहुत टाइम लगाता है। आप इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि कुछ तो सीक्रेट है जो कि इसमें डलेगा। अब बच्चों को क्या सबको पसंद आएगा, क्योंकि ये children's day पे बन रहा है तो बच्चों के लिए कुछ ना कुछ तो स्पेशल होना चाहिए जो कि उनको पसंद आए। अब केक, chocolate, laddoo, बर्फ़ी ये तो बच्चे खाते रहते हैं, इस मिठाई में उनको एक अलग सा टेस्ट लगेगा। बच्चे सबसे ज़्यादा खुश तब होते हैं जब आप उनको अपने हाथ से मिठाई बना के खिलाओगे, वो भी एक जैसी नहीं, अलग-अलग प्रकार की। तो उसी में से एक मिठाई ये भी है, आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। children's day पे बच्चे बड़े खुश रहते हैं, children's day आने वाला है और हमको मनपसंदीदा चीज़ मिलेगी ज़रूर। यहाँ पे आटे का कलर चेंज हो गया है, हल्की खुशबू भी आने लगी है और इसमें मैं एक चम्मच घी और ऐड कर रही हूँ। ऐसे ही करके हम धीरे धीरे इसमें मिलाते रहेंगे घी, जिस हिसाब से इसको चाहिए होगा, ज़्यादा नहीं मिलाएंगे एकदम से, इसीलिए मैं ऐसे धीरे धीरे करके घी इसमें ऐड कर रही हूँ ताकि आपको इसकी क्वांटिटी भी पता चल जाए और परफेक्ट हमारी मिठाई भी बने। गैस को आप लो टू मीडियम करना, अगर आपको लगे कि ये भुनते भुनते जल रहा है तो आप एकदम लो कर देना गैस को और अब इसको चलाते रहना, छोड़ना मत बिल्कुल भी, क्योंकि ये काफ़ी भुन चुका है ना, तो अब ये जल सकता है। और इसमें आप देख रहे होंगे कि इसने काफ़ी घी को छोड़ भी दिया है। हमने इतना ज़्यादा घी तो इसमें अभी डाला भी नहीं है, लेकिन इसने अपने आप से काफ़ी घी छोड़ भी दिया है। और हमने इसको अभी और भूनना है। बिल्कुल मैंने अभी लो ही कर दी है गैस की फ्लेम को, क्योंकि ये काफ़ी पक चुका है ना, तो जल भी रहा है हल्का हल्का सा, तो इसलिए मैंने एकदम लो कर दी है गैस की फ्लेम को। तो आप अब देख रहे होंगे इस टाइम पे कि इतना मतलब आटा इतना अच्छे से पक गया है कि मैं चम्मच से दबा रही हूँ ना तो एकदम से प्लेन हो जा रहा है। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीबन कोको पाउडर और बस इसको मिक्स करने तक हमने इसको पकाना है। ऐसा नहीं है कि बहुत देर तक पकाना, बस ये मिक्स हो जाए थोड़ा सा, उसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो कोको पाउडर मैंने इसलिए डाला है क्योंकि इसमें चॉकलेटी फ्लेवर आएगा थोड़ा सा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब मैं इसको उतार दूंगी नीचे।
अभी ये गर्म है तो इसको चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे जल जाएगा। इसमें हम अभी डायरेक्ट चीनी वगैरह नहीं डालेंगे क्योंकि गर्म है तो चीनी मेल्ट हो जाएगी। तो इसको हम रूम टेम्परेचर पर आने देंगे, उसके बाद हम इसमें चीनी मिलाएंगे। और अभी मैंने चार इलायची को कूट दिया था, वो मैं इसमें मिला रही हूँ। और ये कम से कम पाँच से छः बादाम है, इसको मैंने काट के रखा हुआ था तो मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ इसको। आप इसमें अपने पसंद के हिसाब से कुछ भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो। और इसमें जो सीक्रेट है वो ये है, तो ये डेयरी मिल्क चॉकलेट है। इसके जो ये चार पीस है ना, उसको मैं इसमें तोड़ तोड़ के डाल दूँगी और इसको इसके साथ मिक्स कर दूँगी, क्योंकि ये अभी गर्म है तो ये अच्छे से इसमें अपना आप ही मेल्ट हो जाएगा। अभी उतना ठंडा ये नहीं हो रखा है, तो चॉकलेट इसमें धीरे धीरे मेल्ट हो रही है। इसको मिक्स कर दूँगी मैं इसमें और ये हल्का सा अभी और ठंडा हो जाएगा, थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे आ जाए, उसके बाद मैं इसमें चीनी मिला रही हूँ। चीनी को मैंने पीस के रखा हुआ है। अगर आपके पास चीनी ना हो तो आप चीनी का जो बूरा मिलता है ना, वो भी डाल सकते हो। तो आप बच्चों को हमेशा चिल्ड्रंस डे पे चॉकलेट देते हो, अब की बार उनको chocolate ke laddoo खिलाना, उनको बहुत पसंद आएंगे ये। इसका आप कलर भी देख रहे होंगे, एकदम चॉकलेटी कलर का हो गया है ये। और इसमें मैं आधा कप मिला रही हूँ पिसी हुई चीनी, क्योंकि ये ठंडा हो गया है अब, और इसमें मैं पिसी हुई चीनी मिक्स कर दूँगी। इसको ना बनाते बनाते ही चॉकलेट की खुशबू आ रही है किचन में, तो बच्चे अगर आसपास ही हो ना कहीं, उन्हें लग जाएगा चॉकलेट से कुछ तो बन रहा है अंदर। आप इसको हाथ से भी मिक्स कर सकते हो, क्योंकि हाथ से जल्दी हो जाएगा ना। तो अभी ये गुनगुना है तो ये अच्छे से इसमें मिक्स हो रहा है। और चीनी डालने के बाद अगर आपको लगे कि ये बहुत सूखा सूखा सा हो रहा है तो आप इसमें एक या दो चम्मच घी गरम करके डाल सकते हो, उससे ना लड्डू बनाने में आसानी हो जाएगी। तो चीनी इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है। तो चलिए इसके अब लड्डू बनाते हैं। इसको बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो फिर लड्डू भी नहीं बन पाएंगे। ये हल्का गुनगुना ही है अभी, तो इसके फटाफट से लड्डू बना देते हैं हम। लड्डू आप अपने हिसाब से ही बनाना, छोटे बड़े जो भी आपको साइज़ चाहिए हो। तो इस टाइप से बन जाएंगे लड्डू फटाफट से। एक बार इसको टाइट से हाथ से दबा देना ताकि इसकी बाइंडिंग अच्छे से हो सके। तो चलिए सारे लड्डू बना देते हैं हम। आपने ऐसे ही लड्डू बनाने हैं सारे। इसको बनाने में दो हाथ को तो यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है, एक हाथ से ही बहुत आसानी से ये लड्डू बन जाते हैं। आप भी इस लड्डू को ज़रूर से ट्राई करना, क्योंकि चॉकलेटी फ्लेवर लड्डू है, आप सब लोगों को पसंद आएगा ये लड्डू। तो चलिए सारे लड्डू मैं इसी टाइप से बना के रख देती हूँ यहाँ पे।
तो बन गए फटाफट से लड्डू। कम सामान भी लगा और टाइम भी ज़्यादा नहीं लगा। तो कैसे लगी आपको ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे subscribe ज़रूर कर देना। आपके घर में मेहमान आए कभी तो आप उनके लिए भी ये लड्डू बना के उनको खिला सकते हो, वो भी आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे।